हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज डिस्कस करने जा रहा हूँ दोस्तों कहानी जिसका नाम है दोस्तों चावल का दाना। कहानी का नाम क्या है दोस्तों? चावल का एक दाना। चावल का एक दाना है दोस्तों। कहानी का नाम दोस्तों एक दाना है दोस्तों चावल का। काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी है दोस्तों। और किससे रिलेटेड ये कहानी दोस्तों थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ दोस्तों। सभी व्यक्ति अपने जीवन में क्या होना चाहिए दोस्तों? सफल होना चाहते हैं दोस्तों। सफल होने के लिए दोस्तों क्या करते हैं दोस्तों? वो शिक्षा ग्रहण करते हैं दोस्तों। तो शिक्षा ग्रहण करने से दोस्तों उनमें क्या आ जाता है दोस्तों? उनमें घमंड रूपी एक वस्तु आ जाती है दोस्तों, शिक्षा प्राप्त करने दोस्तों, जो कि उनकी जो सफलता होती है दोस्तों उसमें बाधा हो जाती है दोस्तों। अगर दोस्तों आप शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं दोस्तों, अगर आप एक शिक्षक है, एक टीचर है दोस्तों, अगर आपके विद्यार्थी हैं दोस्तों, तो उन्हें ये शिक्षा प्रद कहानी ज़रूर सुनाए दोस्तों। काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी दोस्तों, और हर माता पिता के लिए भी ये कहानी बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप एक स्टूडेंट हो दोस्तों, तब भी आप ये कहानी ज़रूर सुने दोस्तों, ताकि आप हमारी कहानी के माध्यम से दोस्तों जीवन के अंदर कभी भी सफलता का जो माध्य है उससे भटके नहीं दोस्तों, और घमंड के जो पथ है दोस्तों उस पर कभी न जाए दोस्तों। तो शुरू करता हूँ दोस्तों कहानी को। शोभित एक मेधावी छात्र था, मतलब काफ़ी इंटेलिजेंट था। उसने हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की परीक्षा में पूरे ज़िले में टॉप किया था, पर इस सफलता के बावजूद उसके माता-पिता उससे खुश नहीं थे। कारण था पढ़ाई को लेकर उसका घमंड और अपने बड़ों से तमीज़ से बात न करना। वह अक्सर ही लोगों से ऊंची आवाज़ में बात किया करता और अकारण ही उनका मजाक उड़ा देता। खैर दिन बीतते गए और देखते ही देखते शोभित स्नातक भी हो गया। स्नातक होने के बाद शोभित नौकरी की खोज में निकला। प्रतियोगिता परीक्षा पास करने के बावजूद उसका इंटरव्यू में चयन नहीं हो पाता। शोभित को लगा कि अच्छे अंक के दम पर उसे आसानी से नौकरी मिल जाएगी, पर ऐसा हो न सका। काफ़ी प्रयास के बाद भी वो सफल ना हो सका। हर बार उसका घमंड, बात करने का तरीका इंटरव्यू लेने वाले को अखर जाता और वो उसे ना लेते। निरंतर मिल रही असफलताओं से शोभित हताश हो चुका था, पर अभी भी उसे समझ में नहीं आया था कि उसे अपना व्यवहार बदलने की आवश्यकता है। एक दिन रास्ते में शोभित की मुलाकात अपने स्कूल के प्रिय अध्यापक से हो गई। वह उन्हें बहुत मानता था और अध्यापक भी उन्हें उस शोभित नामक बालक से बहुत स्नेह करता था। शोभित ने अध्यापक को सारी बात बताई। चूँकि अध्यापक शोभित के व्यवहार से परिचित थे तो उन्होंने कहा, कल तुम मेरे घर पर आना, तब मैं तुम्हें इसका उपाय बताऊंगा। शोभित अगले दिन मास्टर साहब के घर गया।
मास्टर साहब घर पर चावल पका रहे थे। दोनों आपस में बातें कर रहे थे कि मास्टर साहब ने शोभित से कहा, जाके देखो आओ कि चावल पके कि नहीं। शोभित अंदर गया। उसने अंदर से ही कहा कि सर चावल पक गए हैं, मैं गैस बंद कर देता हूँ। मास्टर साहब ने भी ऐसा ही करने को कहा। अब शोभित और मास्टर साहब आमने सामने बैठे थे। मास्टर साहब शोभित को देखकर मुस्कुराते हुए बोले, शोभित तुमने कैसे पता लगाया कि चावल पक गए हैं? शोभित बोला, ये तो बहुत आसान था। मैंने चावल का एक दाना उठाया और उसे चेक किया कि वो पका है कि नहीं, तो पता चल गया चुका था वो मतलब पक चुका है। मास्टर जी ने गंभीरता से बोले, यही तुम्हारी असफल होने का कारण है। शोभित उत्सुकतावश मास्टर जी की ओर देखने लगा। मास्टर साहब समझाते हुए बोले कि एक चावल के दाने से पूरे चावल का हाल बयां कर दिया। सिर्फ एक चावल का दाना काफ़ी है ये बताने की अन्य चावल पके या नहीं। हो सकता है कुछ चावल ना पके हो, परंतु तुम उन्हें नहीं खोज सकते, वो तो सिर्फ खाते वक्त ही अपना स्वभाव बताएंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार मनुष्य में कई गुणों से बना होता है। पढ़ाई लिखाई अच्छा होना उन्हीं गुणों में से एक है, पर इसके अलावा अच्छा व्यवहार, बड़ों के प्रति सम्मान, छोटों के प्रति प्रेम, सकारात्मक दृष्टिकोण, ये सभी मनुष्य के आवश्यक गुण हैं और सभी सिर्फ पढ़ाई लिखाई से आसान होने से कहीं ज़्यादा ज़रूरी है। तुमने अपना एक गुण तो पका लिया पर बाकियों की तरफ ध्यान नहीं दिया। इसलिए जब कोई इंटरव्यूअर तुम्हारा इंटरव्यू लेता है तो तुम उसे कहीं से पका पके और कहीं से कच्चे लगते हो और अधपके चावलों की तरह ही कोई इस तरह का कैंडिडेट भी पसंद नहीं करता। शोभित ने को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। वो अब मास्टर जी के यहाँ से नई एनर्जी ले के जा रहा था। तो दोस्तों, हमारे जीवन में भी कोई ना कोई बुराई होती है जो हो सकता है हमें नज़र ना आती हो, पर सामने वाले को बुराई तुरंत भांप लेता है। अंतः हमारे अतः हमारे निरंतर यह प्रयास करना चाहिए कि हमारे गुणों से बना चावल का एक एक दाना अच्छी तरह से पका हो, ताकि कोई हमें कहीं से चखे उसे हमारे अंदर पका हुआ दाना ही मिले। तो दोस्तों कहानी से क्या शिक्षा मिलती है दोस्तों? अगर आप दोस्तों शिक्षा ग्रहण कर रहे हो, अगर आपने शिक्षा ग्रहण कर ली है तो दोस्तों हो सकता है कि आप दोस्तों उसमें बहुत ही टॉप करो दोस्तों और आप अच्छे मार्क्स कर, प्राप्त करो दोस्तों, ज़िले के अंदर, राज्य के अंदर, देश के अंदर टॉप करो दोस्तों। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, आपका व्यवहार। व्यवहार रूपी जीवन के अंदर भी दोस्तों आपको सफल होना है दोस्तों। जो आप जिस सामाजिक जीवन में आप रह रहे हो दोस्तों, उसमें भी आपको सफल होना है दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों अपना जो व्यवहार है दोस्तों उस पर भी फोकस कीजिए दोस्तों और अपनी जो परसेंटेज है ओनली उसी पर ध्यान मत दीजिए दोस्तों, अपना जो व्यवहार है उस पर भी ध्यान दीजिए दोस्तों। और पूर्ण रूप से दोस्तों हर प्रकार की परीक्षा के अंदर दोस्तों अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश कीजिए दोस्तों। चाहे वो दोस्तों एग्ज़ाम हो दोस्तों, आपका किसी कार्य के प्रति कोई काम हो दोस्तों, अगर आपको दोस्तों परिवार के अंदर कोई कोई पद मिले दोस्तों, अगर आपको मिले कि दोस्तों आपको घर का खर्चा चलाना है दोस्तों, तो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए दोस्तों। अपने माता पिताओं की, परिवार के सभी लोगों की, छोटों बड़ों का सबका सम्मान और आदर करना सीखिए दोस्तों। तब तो दोस्तों आप जीवन में दोस्तों क्या हो सकते हैं दोस्तों, सक्सेस हो सकते हैं दोस्तों। कोई सा भी दोस्तों आपका एग्जाम होगा दोस्तों वो क्लियर हो जाएगा दोस्तों। इसकी मैं क्या देता हूँ दोस्तों, गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट दोस्तों। अगर आप दोस्तों अपना जीवन के प्रति हंड्रेड परसेंट समर्पित करते हैं दोस्तों किसी कार्य को दोस्तों, तो आप हंड्रेड परसेंट एग्जाम में सफल होंगे दोस्तों। अगर दोस्तों कहानी पसंद आई तो दोस्तों प्लीज़ इसे लाइक कीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर कीजिए दोस्तों, जिसे जिन्हें इन कहानी की ज़रूरत है दोस्तों। तो फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से इसे तुरंत शेयर भी कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों thank you for watching me.